आज की रेसिपी मैं लेके आई हूँ जो कि ये मंगोड़ी की रेसिपी है। मकर संक्रांति पे इसे ज़रूर बनाए जाते हैं। बहुत अच्छा लगता है खाने में और क्रिस्पी हुई होता है। आप इसे स्नैक्स में चाय के साथ भी खा सके, सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है, सभी को बहुत पसंद आते हैं। आप लोग भी इसे ट्राई करना। Hi friends, welcome to my cooking channel. तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने एक कप से थोड़ा कम दाल ले लिया है, जो छिलके वाली मूंग की होती है। और इसमें मैं ये उड़द दाल, ये भी छिलके वाली है, दोनों उतना डाल के एक कप पूरा लूँगी। और इसको मैं डाल रही हूँ एक बोल में और इसको मिक्स करके अच्छे से धो लूँगी और इसे दो तीन घंटे के लिए रख दे रही हूँ। इधर इसमें डालने के लिए मैंने एक प्याज लिया है। इसे फाइन फाइन नहीं चॉप करना है, थोड़ा सा मोटा ही रहेगा, इसे चॉप कर लूँगी। और ये हरी मिर्च को सबको बारीक चॉप कर लूँगी। सारे चीज़ को चॉप कर लेना है। इसके बाद जो है, ये एक आलू मैंने लिया। आप इसमें अपने मनपसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। मैंने तो नहीं डाला है। तो सारे को फाइन इस तरह से चॉप कर लूँगी। और इधर ये इधर ये मूंग भी फूल गया है, इसे मैं पानी निकाल ले रही हूँ और मिक्सर जार में डाल दूँगी और इसका पेस्ट बना लूँगी। ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा ही रहेगा। देख लीजिए इस तरह के थोड़ा थोड़ा रुक रुक के इसे पल्स मोड में चलाना है। तो इस तरह का पेस्ट होना चाहिए। अब इसे बाहर निकाल रहे हैं, सारे को बाहर निकाल लूँगी और इसमें जो भी कटा हुआ है इसे मैं डाल दे रही हूँ। और इसमें सूखे मसाले मैंने ऐड किए हैं। ये आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर और ये जीरा पाउडर है और आधा चम्मच ये गरम मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर और जीरा एक चम्मच, हींग ले लिया है।
और ये अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लूँगी। जो भी एक आलू लिया था उसे ग्रेट करके इसमें डाल दे रही हूँ। नमक स्वाद अनुसार डाल के इसको मिक्स कर लूँगी। और इधर चटनी के भी तैयारी हो गई है। एक टमाटर लिया है, धनिया लिया है, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, जीरा, नमक डाल के इसे पीस लूँगी। तो ये चटनी ना इसके साथ बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो देख सकते हैं इस तरीके का चटनी हो गया है। अब इधर पैन में मैंने तेल रख लिया है, ये गरम हो चुका है। इसमें गोल गोल बड़े डाल ले लूँगी। तो सारे बड़े को इसमें डाल ले रही हूँ। तो देख सकते हैं ये हो चुका है। इसे मैं थोड़ा जल्दी नहीं चलाना है, थोड़ी देर बाद ही इसे इसमें कलछी डालिएगा, नहीं तो ये टूट के बिखर जाएंगे तेल में। और फिर उसको एकदम क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई करूँगी, अंदर तक भी जो कि अच्छे से पक जाए। और फिर ये हो गया है, इसे मैं बाहर निकाल ले रही हूँ। सारे को इस तरीके से बाहर निकाल लूँगी और दूसरे बैच का जो बाकी बचा हुआ उसे भी इसी तरीके से डाल लूँगी और बना इसी तरीके से बना लेना है। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। एंड जाते जाते बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।